नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अरुण प्रभुदेसाई और मैं आपके लिए और एक अच्छा सा बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लाया हूँ। लेकिन आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए अगर आप पहली बार इधर आए हैं, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, हमें बहुत अच्छा लगता है और भी ज़्यादा अच्छे वीडियो बनाने के लिए। Paytm Payments Bank, ये जो बैंक है, ये बैंक अपनी traditional bank जो होती है वैसे नहीं है, और ये आज लॉन्च हो रही है इंडिया में। एयरटेल ने पहले ऐसी बैंक लॉन्च की है और उनको थोड़ा बहुत सक्सेस मिला है, लेकिन Paytm जो वॉलेट है, जिनके 200 मिलियन से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर्स ऑलरेडी हैं, वो अब Payments Bank Launch कर रहा है। आज 23 मई है और 23 मई को ये नोएडा में आज लॉन्च हो रहा है। इसके डिटेल्स, सब डिटेल्स हम लेके आए हैं कि ये बैंक कैसे ऑपरेट कर सकते हैं, आप अकाउंट कैसे खोल सकते हैं, उसके चार्जेस क्या हैं, Debit card मिलेगा या नहीं, Interest रेट मिलेगा या नहीं, ये सब कुछ डिटेल्स मैं आपको अब बताने वाला हूं। सबसे पहले आज जब ये लॉन्च होगा, इसका मतलब इमीडिएटली आपको अकाउंट आप खोल नहीं सकेंगे, क्योंकि अभी इनवाइट बेसिस पे सिर्फ अवेलेबल है। आज जो लॉन्च होगा वो सिर्फ Paytm के जो एम्प्लॉयज़ हैं, सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए अवेलेबल है, ये जो फर्स्ट फेज़ है उसमें। लेकिन बहुत ही जल्दी आप अगर उनके Payments Bank Website पे जाएंगे तो आप इनवाइट क्लिक कर सकते हैं, invite me to the payments bank, और आपको उसका इनविटेशन आ जाएगा। अभी इमीडिएटली नहीं, कुछ दिनों के बाद। और ये इनवाइट पाने के लिए आपको पे, Paytm के Payments Bank Website पे जाना पड़ेगा, जो जिसका नाम है W W W dot Paytm payments bank dot com. तो ये ये वेबसाइट पे आप जाइए और अब आप जाके खुद के लिए इनवाइट क्लिक कीजिए और आपको मिल जाएगा बहुत ही जल्दी। और अगर आप मोबाइल पे हैं तो मोबाइल जो Paytm Wallet ऐप है वो आप अपडेट कीजिए, उधर भी रिक्वेस्ट एंड इनवाइट का एक बटन आपको मिलेगा, वो अगर आप क्लिक करेंगे तो उधर भी आपको इनवाइट आ जाएगा। तो Paytm Payments Bank, अभी से मैं PPB बोलूँगा क्योंकि Paytm Payments Bank बोलना बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो जाता है। तो PPB जो है उन उसके साथ आप सेविंग्स अकाउंट भी खोल सकते हैं और करंट अकाउंट भी, मतलब आपका बिजनेस होगा और उसका बैंक अकाउंट आपको खोलना होगा तो वो भी आप खोल सकेंगे। ये सेविंग्स और करंट अकाउंट छोड़ के बहुत ही जल्दी, अभी पहले फेज़ में नहीं लेकिन सेकंड थर्ड फेज़ में और भी सर्विसेज आएंगे, जैसे आप म्यूचुअल फंड्स बाय कर सकेंगे, लोन्स ले सकेंगे। ये पार्टनर वेब बैंक्स जो हैं उनके साथ Paytm टाई अप करेगा और वो Paytm Payments Bank के वेबसाइट पे आपको वो ऑफर सब मिलेंगे। सबसे बड़ा सवाल, बहुत सारे लोगों को ये सवाल है कि मेरे अगर मैं Paytm Wallet यूजर हूं तो मेरे Paytm Wallet का क्या होगा। पहले जो कंपनी Paytm Wallet थी वो 197 कम्युनिकेशन के अंडर थी, अब वो Paytm Payments Bank के अंडर होगी। तो ये एक इंपॉर्टेंट चेंज होगा। इसका मतलब ये नहीं कि आपका Paytm Wallet कन्वर्ट हो जाएगा Paytm PPB account में, वो कन्वर्ट नहीं होगा। सिर्फ जो कंपनी होगी वो ट्रांसफ़र हो जाएगी। पहले 197 थी, अब Paytm Payments Bank के अंडर आपका PayTM Wallet होगा। PayTM Wallet आप अगर वैसे ही यूज़ कर सकते हैं जैसे पहले यूज़ करते थे, उसका लॉगिन वगैरह सब सेम होगा। याद रखिए, अगर छः महीने से आपने PayTM Wallet यूज़ नहीं किया होगा तो वो ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र नहीं होगा, क्योंकि आपको लॉगिन करना पड़ेगा और स्पेसिफिकली स्पेसिफाई करना पड़ेगा कि ये अभी आप ट्रांसफ़र कीजिए Paytm Payments Bank के अंडर। अगर आप ये सोचते हैं कि आपने PayTM Wallet माइग्रेट नहीं करना चाहिए Paytm Payments Bank के अंडर, तो आपका वॉलेट क्लोज हो जाएगा। मतलब या तो आप ऑपरेट अगर करना चाहेंगे तो Paytm Payments Bank के अंडर ही ऑपरेट कर सकते हैं। 197 कम्युनिकेशन के अंडर आप PayTM Wallet यूज़ नहीं कर सकते हैं। दूसरा बड़ा सवाल, Interest रेट क्या होगा Paytm Payments Bank का? बहुत सारे लोगों ने कहा था कि जियो ने जैसे टेलीकॉम इंडस्ट्री को चेंज कर दिया, वैसे Paytm Payments Bank banking industry को चेंज कर देगा, वो बहुत ही हाई Interest रेट अनाउंस करेंगे। ऐसे कुछ नहीं है, वो 4% Interest rate देने वाले हैं, जो बेसिकली नॉर्मली तीन से चार टक्के सेविंग अकाउंट्स और करंट अकाउंट पे होता ही है। बहुत सारे बैंक वो ऑफर करते हैं, Paytm Payments Bank भी वो ऑफर करेगा। लेकिन याद रखिए, ये एक ऑनलाइन बैंक है, this is a transaction based bank. तो अगर आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन ज़्यादा करते हैं तो ये बैंक का बहुत फ़ायदा होगा, क्योंकि सब ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस कंप्लीटली फ्री है Paytm Payments Bank पे। चलिए अब ट्रांजैक्शन चार्जेस की तरफ बढ़ते हैं। जैसे मैंने बोला आपको, ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस कंप्लीटली फ्री हैं। आप एक बैंक से दूसरे बैंक में पैसे ट्रांसफ़र कीजिए, या इंडिविजुअली आप अगर आप किसी को ट्रांसफ़र करेंगे through NEFT, through IMPS, through UPI, कोई भी ऑनलाइन रूट के थ्रू अगर आप पैसे ट्रांसफ़र करेंगे तो आपको कोई चार्जेस नहीं लगेंगे, अनलिमिटेड ट्रांजैक्शंस आप कर सकेंगे। ये सबसे बड़ा फायदा है उसका। दूसरी बात, Paytm Payments Bank आपको एक वर्चुअल Debit card देगा, तो आप ऑनलाइन परचेसेस जो करते हैं वो भी बहुत ईजीली कर सकेंगे और आपको कोई भी ट्रांजैक्शन चार्जेस नहीं लगेंगे। ये सबसे बड़ा फायदा होगा अगर आप Paytm Payments Bank के साथ अकाउंट खोलेंगे तो। दूसरी बड़ी बात है, unlike a lot of other banks, Paytm Payments Bank में आपको कोई बैलेंस की जरूरत नहीं है। मतलब आपको अगर बैलेंस जीरो होगा, इसका मतलब आपको कोई चार्जेस लगेंगे, ऐसे बिल्कुल नहीं। पे, Paytm Payments Bank पे कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे। It is a minimum balance account, zero balance account. तीसरी बड़ी बात, आप Paytm Payments Bank के साथ अगर अकाउंट खोला है तो आपको एटीएम कार्ड मिलेगा क्या? हाँ, आपको मिलेगा। रुपे का जो आपको ये मास्टर कार्ड वीसा नहीं होगा, वो Rupay Debit card होगा और उसका charges for the ATM card कुछ भी नहीं होगा, लेकिन ईयरली जो सर्विस चार्जेस होंगे हंड्रेड रुपीज़ होंगे to have that offline debit card for offline transactions. चलिए बढ़ते हैं एटीएम विड्रॉल्स की तरफ। एटीएम विड्रॉल्स, अगर आप मेट्रो सिटी में रहते हैं तो तीन withdrawal ATM withdrawals free of cost है, उसके बाद आपको चार्जेस होंगे बीस रुपये पर विड्रॉल। अगर आप नॉन मेट्रो सिटीज़ मतलब विलेजेस या टाउन्स में रहते हैं तो आपको पांच ट्रांजैक्शंस फ्री हैं और उसके बाद बीस रुपये चार्जेस पर ट्रांजैक्शन होंगे।
अगर आपका Debit card खो गया तो आपको hundred rupees plus delivery charges pay करने पड़ेंगे और आपको नया Debit card मिल जाएगा। अगर आपको ऑफलाइन स्टेटमेंट चाहिए तो आपको वापस पचास रुपये भरने पड़ेंगे प्लस डिलीवरी चार्जेस। आपको अगर Cheque Book चाहिए, ऑफलाइन Cheque Book, तो टेन लीव्स का जो Cheque Book होता है उसके लिए आपको सौ रुपया चार्ज पड़ेगा प्लस डिलीवरी चार्जेस। तो ये थे सब Paytm Payments Bank के डिटेल। बेसिकली जो ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस ज़्यादा करते हैं, जो ऑनलाइन ट्रांसफ़र्स ज़्यादा करते हैं, जिनको एक ऑनलाइन अकाउंट चाहिए, उनके लिए ये बहुत ही अच्छा है। एक तो ज़ीरो बैलेंस अकाउंट है, उसकी वजह से ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है कि आप पैसे डाल डाल के ही रखें। अगर आप डालेंगे भी पैसे तो 4% Interest rate भी आपको मिल रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि Paytm है तो it will be very easy. जो नॉर्मल आप बैंकिंग वेबसाइट्स पे जाते हैं तो कॉम्प्लेक्स उनका स्ट्रक्चर होता है, बहुत सारी चीज़ें होती है, ऐसे नहीं होगा। It will be a very simplified easy version. तो उसके लिए जो भी ऑनलाइन बहुत कंफर्टेबल है उनके लिए तो Paytm Payments Bank मैं रिकमेंड करता हूँ। और अभी तो मैंने देखा नहीं है, I have, मैंने इनवाइट के लिए अप्लाई किया हुआ है, देखते हैं जैसे ही इनवाइट आता है मैं ज़रूर उसका रिव्यू करूँगा और आप तक पहुँचाऊँगा। अगर वीडियो आपका अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा नहीं लगा तो हमें बताइए क्यों नहीं, हम अगले, अगला वीडियो इससे भी अच्छा करेंगे। अगले वक्त तक के लिए।